Welcome to Mishra study naugachia. Mishra study naugachia में आपका स्वागत है। आज हम लोग class 9th maths EXERCISE:1.1 को पढ़ेंगे, जो कि हमारा संख्या पद्धति चैप्टर होगा। और संख्या पद्धति से संबंधित जो भी संख्या के बारे में तथ्य था वो मैंने बता दिया है, और आप मेरे चैनल में विजिट करके वो तमाम चीज़ देख सक-, देख सकते हैं। आज हम, हम लोग प्रश्नावली EXERCISE:1.1 को देखेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो देखिए कि यहाँ पर दिया गया है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, क्या आप इसे p by Q के रूप में लिख सकते हैं, जहां p और q पूर्णांक है और q does not equal to zero. अर्थात आपको मैंने परिमेय संख्या से संबंधित तमाम चीज बता दिया है। तो देखिए कि परिमेय संख्या पहले कहते किसको है, एक बार मैं और बता दूं आप लोगों को। तो जिसे p by Q के रूप में लिखा जाए उसे हम लोग परिमेय संख्या कहते हैं, अर्थात रेशनल नंबर कहते हैं। और जो हमारा q होगा वह जीरो के बराबर नहीं होगा, तभी वह हमारा परिमेय संख्या होगा। अर्थात परिमेय संख्या को हम लोग अंश बटे हर के रूप में लिख सकते हैं, और हर जो होगा वह शून्य के इक्वल नहीं होगा। तो यहां पर आप प्रश्न को देखिए, कह रहा है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, तो हमारा जवाब होगा यहां पर हाँ। तो यहां पर लिखेंगे हाँ, शून्य एक परिमेय संख्या है। ठीक है, अब प्रश्न उठता है, तो हमने तो लिखा कि हाँ शून्य एक परिमेय संख्या है, लेकिन कैसे है, यह भी एक प्रश्न है। तो देखिए शून्य को हम क्या लिख सकते हैं, शून्य को हम लिख सकते हैं शून्य बटा एक। तो शून्य बटा एक यानी कि किसी भी संख्या के नीचे हमेशा एक रहता है। ये आप, ये आपको माइंड में सेट करना होगा। जैसे कि मान लीजिए कि दो है, दो है तो दो क्या है, दो को एक से गुना है, आगे में प्लस है और इसके नीचे भी एक है। ये हमेशा कोई भी संख्या लेकर चलता है, चाहे जो भी संख्या रहे। तो जैसे कि मान लीजिए माइनस दो दे दिया है, तो यहां पर आप देख रहे हैं स्पष्ट रूप से दे दिया है माइनस, लेकिन यहां पर आपने देखा कि दो के आगे कुछ दिया नहीं था, तो इसका मतलब वहां पर प्लस है। तो यहां पर देखिए माइनस दो है, तो इसके नीचे हमारा क्या है, एक तो है ही, और ये माइनस दो को एक से मल्टीप्लाई भी है, अर्थात इसका वैल्यू में कोई डिफरेंट आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। इस प्रकार दो को हम दो बटे एक लिख सकते हैं, माइनस दो को हम माइनस दो बटे एक लिख सकते हैं। तो क्या शून्य को शून्य बटे एक नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। तो यहां पर आप देखिए कि शून्य क्या है, P है, और एक हमारा क्या है, Q है। तो यहां प्रश्न से आप देख रहे हैं कि जहां P और Q पूर्णांक है, तो P भी देखिए हमारा क्या है, शून्य है, तो एक पूर्णांक है। इसी प्रकार एक आप देख रहे हैं Q, ये भी हमारा एक पूर्णांक है और q does not equal to zero according to the question. तो यानी कि हमारा जो q है, यानी q क्या है, एक है, एक जो है जीरो के बराबर नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि हाँ शून्य एक परिमेय संख्या है और इसे हम p by Q के रूप में लिख सकते हैं, अर्थात जीरो बटे एक क्या है, हमारा एक परिमेय संख्या है, अर्थात रैशनल नंबर है। तो यहां पर लिख देते हैं, हाँ जीरो एक परिमेय संख्या है, अर्थात शून्य बटे एक, ये लिख सकते हैं। इसे हम, इसे हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो यहां पर आपने स्पष्ट रूप से भी देखा कि जो है शून्य क्या है, एक परिमेय संख्या है। एक बार मैं आपको और इसका थोड़ा सा हिंट दे दूं ताकि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो यदि आपसे पूछ दे कि क्या दो एक परिमेय संख्या है, तो आप डायरेक्ट कहिएगा हाँ दो एक परिमेय संख्या है, क्योंकि दो को हम दो बटे एक के रूप में लिख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको यहां पर बताया। अगर आपसे पूछ दे क्या माइनस तीन एक परिमेय संख्या है, तो कहिएगा हाँ, आपका जवाब आएगा हाँ। तो चूंकि हम माइनस तीन को भी माइनस तीन बटे एक के रूप में लिख सकते हैं। इसी प्रकार अगर आपको पूछ दे कि दो बटे पांच एक परिमेय संख्या है, हाँ है, क्योंकि हमारा जो ये देखिए दो क्या है, पी है, और पांच क्या है, क्यू है, यानी कि अंश बटा हर, यानी परिमेय संख्या को सदैव अंश बटे हर के रूप में लिखा जाता है, जहां हर जीरो के बराबर नहीं होगा। इस प्रकार दो बटे पांच हमारा एक क्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा, माइनस तीन भी एक परिमेय संख्या होगा, माइनस दो भी एक परिमेय संख्या होगा, और प्लस दो भी एक परिमेय संख्या होगा, और शून्य भी हमारा एक परिमेय संख्या होगा। इस तरह से आप लोगों को स्पष्ट समझ में आ गया होगा कि पहला नंबर का क्वेश्चन क्या है और उसका हम कैसे उसको सॉल्व करेंगे या कैसे कह सकते हैं कि शून्य एक परिमेय संख्या है। अब हम लोग दूसरे नंबर की प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब हम लोग दूसरे नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर सवाल क्या दिया है, तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। देखिए परिमेय संख्या दो संख्याओं के बीच अनंत हो सकती है, ठीक है, लेकिन आपको प्रश्न में ये दिया गया है कि तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। आपको यहां पर छह, पांच, चार, तीन, दस, पचास कह सकता है परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए। तो ज्ञात करने का सबसे सिंपल टेक्निक आपको बताने का हम प्रयास कर रहे हैं और आप आसानी से इसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए यहां क्या दिया है प्रश्न में, तीन और चार के बीच, यानी कि तीन और चार के बीच में हमें छह परिमेय संख्या यानी कि छह रेशनल नंबर ज्ञात करना है। तो यहां पर सबसे पहले लिखेंगे माना कि, देखिए सिंपल टेक्निक आपको हम बताने का प्रयास कर रहे हैं, आप लोग ध्यान से देखते जाइए। माना कि a बराबर, यानी इसको हम a मानेंगे, a बराबर तीन मानेंगे और इसको हम b मानेंगे, तथा बी बराबर हम यहां पर लिखेंगे चार, ठीक है। और देखिए कितना परिमेय संख्या कह रहा है, तो कह रहा है छह परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए, तो हम लिख देंगे तथा n बराबर छह, चूंकि छह परिमेय संख्या कह रहा है तो चूंकि पहले हम इसको a बराबर तीन और b बराबर इसको चार मानेंगे तथा n बराबर छह लिख देंगे, चूंकि छह परिमेय संख्या कह रहा है ज्ञात करने के लिए। अब एक आप लोगों को मैं एक फॉर्मूला बता रहा हूं, यानी कि सूत्र, यानी कि कोई भी दो परिमेय संख्या के बीच में जो अगर आप अनंत परिमेय संख्या निकालिएगा तो उसके लिए एक सिंपल फार्मूला आपको मैं बता देना चाहता हूं, आप नोट डाउन कर लीजिए। यहां पर लिखेंगे d equal to, d माना distance, d equal to b minus a, यानी कि b minus a by n plus one, ठीक है। तो b कितना है, देखिए b कितना है हमारा यहां पर चार है, b के लिए चार है, और a के लिए कितना है, तो a के लिए हमारा कितना है माइनस तीन by n plus one, n के लिए कितना है तो छह है, चूंकि छह परिमेय संख्या कह रहा है फाइंड आउट करने के लिए, तो छह प्लस एक हो जाएगा। तो चार में से यदि आप तीन घटाइएगा तो ये आपका वैल्यू हो जाएगा एक, और छह में यदि आप एक जोड़ दीजिएगा तो सात, जो कि d का वैल्यू होगा। अब चूंकि छह परिमेय संख्या कह रहा है ज्ञात करने के लिए, तो अब देखिए अतः अब यहां पर आप डायरेक्ट इसको निकालते जाइए, अतः छह परिमेय संख्या, छह परिमेय संख्या इस प्रकार होंगे, संख्या इस प्रकार होंगे, इस प्रकार होंगे, ठीक है। अब देखिए क्या हो सकता है। अब आपको मैं बता दूं कि यहां पर आप लिखिएगा a plus वन डी, उसके बाद a plus two D, फिर लिखिएगा a plus three D, फिर लिखिएगा a plus four D, फिर लिखिएगा a plus five D. तो देखिए क्या हुआ, एक दो तीन चार पाँच, चूंकि छह कह रहा है तो इसी प्रकार आप आगे बढ़ाते जाइए, जितना आपको लिखना है, जितना कहेगा उतना कर सकते हैं। तो अब आप यहां पर देख सकते हैं कि ए के लिए वैल्यू कितना है, तो तीन है, तो यहां पर आप मान रखिए, तो तीन हो गया प्लस वन मल्टीप्लाई डी, यानी कि डी ही होगा, तो डी का वैल्यू कितना है वन बाय सेवन, तो यहां आप लिख दीजिए वन बाय सेवन। इसी प्रकार यहां देखिए ए के लिए कितना है, तीन है, तीन। अब देखिए दो मल्टीप्लाई डी यानी कि दो गुना डी का वैल्यू कितना है एक बटा सात, तो दो गुना एक बटा सात कीजिएगा तो कितना होगा दो बटा सात, तो यहां पर हम लिख देंगे डायरेक्ट दो बटा सात। इसी प्रकार यहां पर हम क्या लिखेंगे, ए के लिए कितना है, देखिए ए के लिए हमारा तीन है, तीन लिख दिए, और तीन डी, तो तीन गुना डी का वैल्यू कितना है एक बटा सात, तो तीन गुना एक बटा सात that means तीन बटा सात। इसी तरह से लिखते जाएंगे हम लोग, तीन बटा सात, यहां पर भी लिख देंगे तीन प्लस चार बटा सात, यहां लिख देंगे तीन प्लस पाँच बटा सात, यहां लिखेंगे तीन प्लस छः बटा सात, यही होगा। अब इसको हम सॉल्व खाली कर लेंगे तो हमारा तीन और चार के बीच में पांच परिमेय छह परिमेय संख्या निकल जाएगा। देखिए अब इसका लघुत्तम लीजिए, सत्या इक्कीस एक बाईस, बाईस बटा सात, सत्या इक्कीस दो तेईस, तेईस बटा सात, सत्या इक्कीस तीन, इक्कीस तीन, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, यानी कि इस तरह से हो जाएगा हमारा चौबीस बटा सात। फिर इसी प्रकार इसको कीजिएगा तो ऐसे चलेगा पच्चीस बटा सात, फिर सत्या इक्कीस इक्कीस पाँच छब्बीस बटा सात, फिर हमारा हो जाएगा सत्या इक्कीस छः इक्कीस छः एक यानी कि सत्ताईस, सत्ताईस बटा सात। तो आप दो संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने दूसरा नंबर का सवाल समझा। अब देखिए यह भी क्या है, तीन और चार क्या है, एक परिमेय संख्या है, और परिमेय संख्या यानी कि दो परिमेय संख्या के बीच में आप, आपको प्रोवाइड किया गया था यहां पर कि छह परिमेय संख्या निकालिए। लेकिन अगर हमको यहां पर कह देता कि आप पचास परिमेय संख्या निकालिए तो इसी चीज को, इसी सीरीज को हम आगे बढ़ाते जाते। जैसे आपने यहां पर देखा A plus one D, A plus two D, A plus three D, A plus four D, A plus five D, A plus six D, A plus seven D, A plus eight D, A plus nine D, आप अनंत तक इसे ले जा सकते हैं और आप दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या को ज्ञात कर सकते हैं। तो अब जो है हम लोग दूसरा नंबर सवाल को सॉल्व कर दिए हैं। इसी प्रकार अब तीसरा नंबर सवाल जो है उसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर तीन जो है क्वेश्चन नंबर दो के तरह ही है। तो क्वेश्चन नंबर तीन को आप देखिए, या जैसे आपने क्वेश्चन नंबर दो बनाया उसी प्रकार क्वेश्चन नंबर तीन को भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहां पर आप लिख लीजिएगा, माना कि माना कि a इक्वल टू तीन बाय पांच तथा b इक्वल टू चार बाय पांच एवं n इक्वल टू, देखिए n इक्वल टू कितना दे रहा है पांच, तो यहां पर पांच लिख दीजिए। अब यहां पर आपको सूत्र पता है तो यहां लिख दीजिए सूत्रानुसार। सूत्रानुसार आप क्या जानते हैं कि d equal to b minus a by n plus one, just like that है। तो देखिए b कितना है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि b के लिए हमारा चार बटा पांच है, माइनस a के लिए कितना है तीन बटा पांच बाय एन प्लस वन, तो n के लिए कितना है तो फाइव प्लस वन हो जाएगा। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए अगर हर समान रहे तो अंश और अंश अगर घटा में रहेगा तो घटेगा और यदि जोड़ में रहेगा तो जुटेगा। तो यहाँ आप देख रहे हैं घटा है और हर क्या है समान है, तो डायरेक्ट इसको हम इस तरह से लिखेंगे चार माइनस तीन बाय पाँच बाय पाँच प्लस एक कितना हो जाएगा छः। इस तरह से ये हमारा हो गया, चार में से तीन गया तो एक, एक बटा पाँच बटा छः बटा एक, तो इसको भाग को हम गुना में बदल देंगे, अर्थात एक बटा पाँच गुना एक बटा छः बराबर हमारा हो जाएगा एक बटा तीस, अर्थात डी का वैल्यू हमारा कितना निकला एक बटा तीस निकल गया। अब आपको पता ही है अब क्या कर रहा है कि पांच परिमेय संख्या, तो हम यहां पर लिखेंगे अतः पांच परिमेय संख्या, पांच परिमेय संख्या, परिमेय संख्या इस प्रकार होंगे, इस प्रकार होंगे। अब आप यहां पर देख सकते हैं कि क्या क्या हो सकता है, तो वह वही सूत्र यूज करेंगे, ए प्लस डी अर्थात one D, A plus two D, फिर ए प्लस थ्री डी, फिर ए प्लस फोर डी, फिर ए प्लस फाइव डी, यही होगा। अब आप यहां पर बैठा सकते हैं, तो ए के लिए देखिए वैल्यू कितना है, ए के लिए वैल्यू है हमारा three by five plus D के लिए वैल्यू कितना है वन बाय थर्टी, इसी प्रकार three by five plus two D यानी कि टू गुना डी के लिए कितना है एक बटा तीस है, तो दो गुना एक बटा तीस, तो इसको लिख सकते हैं हम दो बटा तीस। फिर इसी प्रकार यहाँ लिखेंगे तीन बाय पाँच प्लस तीन बटा तीस, फिर इसको लिखेंगे इसी प्रकार तीन बाय पाँच प्लस चार बटा तीस, फिर इसी प्रकार इसको लिखेंगे हम तीन बाय पाँच प्लस पाँच बटा तीस। ठीक है, अब आप इसको सॉल्व कीजिएगा। यदि इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच पांच परिमेय संख्या निकल जाएगा। देखिए इसको सॉल्व करते हैं, तीस और पाँच का पहले आप क्या कीजिएगा, एलसीएम लीजिएगा। तो तीस और पाँच का एलसीएम कितना होता है, पाँच छह के तीस, पाँच एक का पाँच, यानी कि आपका इसका एलसीएम तीस हुआ। तो ये देखिए आपका तीस हो गया, ठीक है, तीस है, तीस को पाँच से भाग दीजिएगा, पाँच छह के तीस, छह तिया कितना हो गया अठारह, और अठारह यहां पर देखिए क्या है, यदि इसका एलसीएम लीजिएगा डायरेक्ट आपका हो जाएगा उन्नीस बटा तीस। अब इसमें क्या हो जाएगा, इसी प्रकार उन्नीस बटा तीस, उसके बाद हो जाएगा बीस बटा तीस, फिर हो जाएगा इक्कीस बटा तीस, फिर हो जाएगा आपका बाईस बटा तीस, फिर आपका हो जाएगा तेईस बटा तीस, फिर आपका हो जाएगा चौबीस बटा तीस। तो आपका कितना हो गया परिमेय संख्या, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी छह को निकाल दिए, एक दो तीन चार पाँच छः। आप चाहें तो अनंत निकाल सकते हैं, लेकिन प्रश्न से यहाँ पर पांच परिमेय संख्या कह रहा है, तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए और आपका दो परिमेय संख्याओं के बीच में आप लोग अनंत परिमेय संख्या निकाल सकते हैं अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला, यानी कि फार्मूला के अनुसार, सूत्रानुसार, यानी सूत्र जो यहाँ पर हमने, हमने लिखा है इसी सूत्र को फॉलो करके आप दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या निकाल सकते हैं। अब हम लोग प्रश्नावली यानी ECERCISE:1.1 का क्वेश्चन नंबर तीन को देखेंगे।
तो अब हम लोग देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या दिया है। तीन तक को मैंने आपको बताया, तीन तक का क्वेश्चन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार में क्या दिया गया है, नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। यानी कि इसमें कह रहा है कि कौन सा कथन सत्य है और कौन सा कथन असत्य है, कारण के साथ अपना उत्तर देने के लिए कह रहा है। तो यहां पर देखिए क्या दिया है पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। तो देखिए प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो यहां पर लिख देंगे कथन सत्य है, कथन सत्य यानी कि पहला नंबर का जो स्टेटमेंट है वह सत्य है। और यहां पर लिख देंगे, देखिए क्यों सत्य है, प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। तो गिनती की संख्या को हम लोग प्राकृत संख्या कहते हैं। तो एक से लेकर अनंत तक की संख्या जो है वह एक पूर्ण संख्या, यानी एक कहिएगा तो वह भी एक पूर्ण संख्या हुआ, दो भी एक पूर्ण संख्या हुआ, तीन भी एक पूर्ण संख्या हुआ। इस तरह से गिनती की सभी संख्याएं अर्थात प्राकृत संख्या जो है एक पूर्ण संख्या हो सकता है, यानी कि उसको हम कह सकते हैं, क्योंकि पूर्ण संख्याओं का संग्रह भी एक प्राकृत संख्या ही होता है। क्योंकि क्योंकि देखे होंगे आप प्राकृत संख्या में, यानी गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं, नेचुरल नंबर कहते हैं। यदि उसके पहले शून्य लगा दिया जाए तो शून्य से आ, अगर प्राकृत संख्या के पहले शून्य को लगाया जाए तो वह संख्या हमारा एक पूर्ण संख्या कहलाता है। तो पूर्ण संख्या क्या है, तो प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या हो सकती है। तो यहां पर हम लिख दिए कथन सत्य है। अब यहां पर लिख देंगे क्योंकि, कारण हम दे देते हैं स्पष्ट रूप से, क्योंकि पूर्ण संख्या पूर्ण संख्याओं संख्याओं के संग्रह के संग्रह में सभी प्राकृत संख्याएं होती है, सभी प्राकृत संख्याएं होती है। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो था कथन सत्य है, क्यों सत्य है बताया। अब देखिए दूसरा नंबर क्या दिया है, दूसरा नंबर दिया है प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। प्रत्येक पूर्णांक, अब पूर्णांक का बात क्या जा रहा है यहां पर, तो ये देखिए प्रत्येक पूर्णांक जो है एक पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है। प्रत्येक पूर्णांक यानी कि सारा पूर्णांक जो है एक पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है। उदाहरण के लिए माइनस दो, ठीक है, माइनस दो क्या है, एक पूर्णांक है, एक पूर्णांक है, लेकिन लेकिन आप कह सकते हैं पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है। अब देखिए क्यों नहीं है, यहां भी आप देख सकते हैं कि माइनस दो एक पूर्णांक है, तो पूर्णांक क्या होता है, ये कैसा पूर्णांक है, ऋणात्मक पूर्णांक है। तो माइनस दो एक ऋणात्मक पूर्णांक है, लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है क्योंकि यह ऋण में है तो पूर्ण नहीं है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि माइनस तीन भी एक पूर्णांक है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है। लेकिन प्रश्न क्या कर रहा है, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, तो प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या नहीं हो सकती, क्योंकि एग्जाम्पल के माध्यम से मैंने आपको बताया कि माइनस दो एक पूर्णांक है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन में दिया है, यहां पर आप देख सकते हैं कि प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। तो प्रत्येक परिमेय संख्या, तो आपको मैंने बताया था कि परिमेय संख्या किसे कहते हैं, यानी जिसे हम p by Q के रूप में व्यक्त कर सके, जहां q does not equal to zero होगा उसे हम परिमेय संख्या कहेंगे, या जिसे हम अंश बाय हर के रूप में लिख सकते हैं, यानी अंश और हर के अनुपात में लिख सकते हैं, जहां हर जीरो के बराबर नहीं होगा उसे हम लोग परिमेय संख्या कहेंगे। तो यहां प्रश्न में देखिए क्या दिया है कि प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, यानी कि प्रत्येक रेशनल नंबर जो होगा एक होल नंबर होगा, यानी कि पूर्ण संख्या होगा। तो यहां पर हम लिख देंगे कथन असत्य है। अब क्यों असत्य है, इसके पीछे का भी रीजन आपको हम बताते हैं। पहले आप लिख लीजिए कथन असत्य है कारण, कारण एक बटा दो, एक बटा दो क्या है, क्या एक पूर्ण संख्या है? नहीं है, क्योंकि आधा हो गया, तो एक बटा दो एक पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या नहीं है। ठीक है, इसी प्रकार एक बटा दो, तीन बटा चार आप कह सकते हैं तो यह पूर्ण संख्या नहीं होगा। तो आज के क्लास में हमने ECERCISE 1.1 से संबंधित mathematics class ninth ECERCISE 1.1 chapter को कंप्लीट किया। और अगर आप ये चीज पढ़ना चाहते हैं जो मैं आपको पढ़ाया आज के क्लास में, ECERCISE 1.2 यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप नियमित रूप से जो है हमारे चैनल पर आइए और तमाम तरह के चीज़ों को पढ़िए और बेनिफिट लीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।